Redmi Note 11 Pro Plus और Poco X4 Pro के लिए यहाँ पे फाइनली 14.0.2 का ग्लोबल अपडेट आ चुका है। कुछ दिन पहले सबसे पहले इसका अपडेट चाइना में देखने को मिला, जिसका मैंने वीडियो दिया। उसके बाद यूरोप में, जो कि EEA के नाम से आप लोग जानते हो, उसका अपडेट देखने को मिला, जिसका मैंने वीडियो दिया। और अब यहाँ पे ये ग्लोबल यूजर्स के लिए आ चुका है और जल्द ही मे बी विद इन वीक या मंथ आपको इंडिया में भी ये अपडेट देखने को मिलेगा। और जो यहाँ पे हमारा यूरोप का अपडेट था वो मुझे रियली में काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा, काफ़ी इंप्रूव्ड लगा। लेकिन क्या ये सेम चीज़ हमें यहाँ पे ग्लोबल के अपडेट में देखने को मिलता है या नहीं, और इंडिया में आएगा तो क्या कुछ देखने को मिलेगा, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको पता चलने वाली है। इसलिए अगर आप redmi के Note 11 Pro Plus या Poco X4 Pro के यूजर्स हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच करना, क्योंकि ये दोनों डिवाइस सेम है, दोनों में अपडेट सेम आते हैं, बस फर्क ये है कि एक poco है और दूसरा हमारा redmi है। तो चलिए शुरू करते हैं। यूरोप का जो अपडेट था वो काफ़ी कमाल का मुझे लगा था, वो रिकमेंडेड भी था। लेकिन ये जो अपडेट है ना, मुझे थोड़ा बहुत बग देखने को मिला है, जो कि मैं आपको सारी चीज़ें फीचर्स प्लस बग बताता चलूँगा। तो सबसे पहले अपडेट करते ही आप देखोगे कि यहाँ पे अबाउट में miui 14 का 14.0.2 देखने को मिलता है और 14 का लोगो। यहाँ पे मैं poco यूज कर रहा हूँ, आपके पास redmi है तो यहाँ पे redmi लिखा हुआ मिल जाएगा। और स्टोरेज साइज जैसा कि बताया गया था लॉन्च इवेंट में कि रिड्यूस करने वाले हैं, कॉम्प्रेस करने वाले हैं, बट यहाँ पे मुझे कोई भी डिफरेंट देखने को नहीं मिला। आपके पास अगर redmi है तो बताना कि क्या आपको ये रिड्यूस देखने को मिला है या सिमिलर, क्योंकि poco में तो ये डाउन नहीं गया है। उसके बाद यहाँ पे आपको डिटेल्ड एंड इन्फो देखने को मिलता है, जो कि पहले ऑल एस्पेक्ट्स था, और यहाँ पे आने के बाद आपको एंड्रॉयड 13 नजर आएगा, जो कि पहले हमें एंड्रॉयड 12 देखने को यहाँ पे मिलता था। तो एंड्रॉयड 13 की वजह से कुछ कुछ चीज़ आपको एडवांटेज तो मिलती है, बट कोई बिग एडवांटेज आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलता एंड्रॉयड 13 का। तो ये सिर्फ एक नाम का आप समझ लो कि 12 से 13 अब दिखने लग गया है। सिक्स मंथ का सिक्योरिटी पैच आपको देखने को मिलेगा, जो कि भाई सही है। उसके बाद बैक आने के बाद आप देखो यहाँ पे सेटिंग के कलरफुल आइकन आ चुके हैं, जो कि 13 पे थोड़ा डिफरेंट होते थे, बट यहाँ पे जो स्मूथनेस की बात होती है ना, वो मुझे उतना ज़्यादा नहीं लगा है, फील हुआ जितना कि मुझे यूरोप में और चाइना के रोम में देखने को मिला था। तो यहाँ पे ये चीज़ मुझे थोड़ी सी कमी खली है, मे भी दो तीन दिनों के यूज के बाद थोड़ा सा बेटर हो जाए, बट अभी स्टिल मैं कहूँगा उतना ज़्यादा तो ये सही नहीं लगा। बाकी आप देखो Xiaomi अकाउंट बन चुका है, जो कि पहले मी अकाउंट हुआ करता था, और डिजिटल वेलबींग के पास एक स्पेशल फीचर्स का फोल्डर रहता था miui 13 पे, उसे अब मूव कर दिया गया है एडिशनल के अंदर, जहां पे आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग और नीचे स्पेशल फीचर्स, जहां पे फ्लोटिंग विंडो के अंदर साइड बार देखने को मिलता है। और हाँ, अब यहाँ पे आप वन टाइम में दो फ्लोटिंग टैब ओपन कर सकते हो, विंडो ओपन कर सकते हो, जो कि एंड्रॉयड 13 की वजह से और miui 14 की वजह से पॉसिबल हो पाया है। तो ये चीज़ आपको अब यहाँ पे वर्किंग देखने को मिलेगा, जो कि मल्टीटास्किंग में आपका जो इंप्रूव हो जाएगा थोड़ा बहुत, जहाँ पे आप फ्लोटिंग विंडो वगैरह यूज कर सकते हो आसानी से। तो ये चीज़ मुझे थोड़ी सही लगी। उसके बाद मेमोरी एक्सटेंशन आप अप टू यहाँ पे थ्री जी बी तक एक्सपेंड कर पाओगे, जो कि मेरे पास सिक्स जी वाला डिवाइस है।
तो ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा, जो कि पहले सिर्फ और सिर्फ ऑन एंड ऑफ का ऑप्शन था, बट अब आप इसे चेंज कर सकते हो। तो ये भी आपको थोड़ा सा एडवांटेज यहाँ पे देखने को मिलता है। और मेरे पास ये है poco का डिवाइस, तो यहाँ पे आपको मिलेगा होम स्क्रीन में poco लॉन्चर, जो कि यहाँ पे वर्जन दिखाई देता है बाय डिफ़ॉल्ट वाला 4.39.7.6141। लेकिन आपके पास redmi का डिवाइस है तो यहाँ पे आपको सिस्टम लॉन्चर नज़र आएगा, तो उसके हिसाब से आपको सेटिंग वगैरह देखने को मिलेगा। लेकिन एक कॉमन सेटिंग दोनों के लॉन्चर में दिखाई देगा, जो कि आइकन साइज के अंदर है, वो है बैकग्राउंड कलर का, जहाँ पे आप वो जो भी कलर यहाँ पे पिक करोगे वो सेम कलर आपको गूगल के एप्लीकेशन पे देखने को मिलेगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो सारे गूगल के एप्लीकेशन पे अप्लाई हो चुका है, टोटल ऐप पे नहीं होता, बस गूगल वाले पे होता है। तो यहाँ से आप चाहो तो एक अलग सा सेटअप बना सकते हो, लेकिन उसके लिए काफ़ी कुछ करना पड़ता है। अनदर यहाँ पे आपको ऐप ड्रॉअर देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपको दिखाई देता है गूगल डिस्कवर, चाहे आपका redmi का हो या फिर यहाँ पे poco का हो, क्योंकि ग्लोबल में हमें ऐप वेल्ट देखने को नहीं मिलता, जिसकी वजह से अगर आपके पास redmi का भी फ़ोन है ना तो यहाँ पे विजेट सपोर्ट आपको ओल्ड वाला ही नजर आएगा, क्योंकि ग्लोबल में आपको ऐप वेल्ट नजर नहीं आता। जबकि इंडिया में Redmi Note 11 Pro Plus है तो यहाँ पे विजेट्स प्रीव्यू आएगा नया वाला, जबकि poco में ये सिमिलर रहने वाला है, क्योंकि poco में ज़्यादा चेंज नहीं किया गया। और जैसे कि सुपर फोल्डर का एडवांटेज देखने को मिलता है miui 14 के साथ, वो आपको poco में मिसिंग देखने को मिलेगा, लेकिन आपका redmi है तो सुपर फोल्डर आप क्रिएट कर सकते हो। और रही बात सुपर आइकन, तो ये तो ना ही redmi वाले को मिला है ना ही poco वाले को मिला है, ये सिर्फ और सिर्फ चाइना में ही फीचर्स देखने को मिला है। I don't know कि कब तक ये इसे लेके आएंगे इंडिया में। और miui Dialer आएगा या नहीं, तो भाई नहीं, अभी तक यहाँ पे देखने को मिला miui का डायलर, यानी जैसा था सेम टू सेम आपको वही चीज़ है जो यहाँ पे देखने को मिलती है, इसमें कोई भी चेंज आपको जो नज़र नहीं आता। बाकी यहाँ पे एक्स्ट्रा आपको ब्लॉटवेयर देखने को मिल जाता है, जैसे कि यहाँ पे जेन आप देख सकते हो, Xiaomi सर्विस प्लस देख सकते हो, स्नैपचैट देख सकते हो, poco का डिवाइस है तो poco कम्युनिटी देखने को मिल रहा है। ग्लोबल में हमारा जो गेट ऐप है वो मी पिक बन जाता है, जो कि थोड़ा चेंज हो गया है। उसके बाद यहाँ पे फिर से आपको ब्लॉटवेयर के रूप में ऐप देखने को मिल रहा है, बट ओपेरा मिनी नज़र नहीं आया। लेकिन हाँ, ये जो गेम सेंटर है ये आपको हर फोन में देखने को मिलेगा miui 13 या miui 14 के अपडेट के बाद, जहाँ पे आप देखो जिसे आप ना ही डिसेबल कर सकते हो और ना ही अनइंस्टॉल कर सकते हो। तो miui 14 के साथ गिफ्टेड आपको एक ब्लॉटवेयर भी देखने को मिलता है। और सिक्योरिटी वर्जन की हम बात करें तो यहाँ पे 7.9.2 देखने को मिलेगा, जो कि सिस्टम डिफॉल्ट है और काफ़ी टाइम से इसमें स्क्रीन ऑन टाइमिंग का फीचर्स रिमूव किया गया था, जो कि आज तक ऐड नहीं हुआ है। और बल्कि जितने भी डिवाइसेज थे ना बाकी सभी में से रिमूव कर दिया गया है। ऑफिशियल फ़ोन भी लॉन्च हो रहा है तो उसमें स्क्रीन ऑन टाइमिंग का फीचर्स नहीं दिया जा रहा। तो ये भाई ये लोग दिन पर दिन फीचर्स को हटा रहे हैं, भगा रहे हैं। और अगर गैलरी की बात करें तो यहाँ पे अगर आप कोई भी गैलरी के अंदर फोटो वीडियो एडिट करते हो तो आपको देखने को मिलता है फिल्टर के अंदर एक फेवरेट का ऑप्शन, बस यही एक नया आपको दिखाई देता है। बाकी यहाँ पे एच एस एल वगैरह और कुछ भी एक्स्ट्रा नया देखने को नहीं मिलता, सब कुछ सिमिलर ही आपको है जो नज़र आता है। बाकी आप जैसा यहाँ पे वॉलपेपर यूज करोगे उसके हिसाब से अगर आप जी बोर्ड यूज करते हो ना तो उसके अंदर मोनेट इफेक्ट आपको जो देखने को मिल जाता है। तो वॉलपेपर के हिसाब से इसका है तो थोड़ा बहुत कलर चेंज होता है। इसके अलावा एंड्रॉयड 13 का आपको कोई भी एडवांटेज यहाँ पे देखने को नहीं मिलता।
और कैमरे के यूआई में भी कोई बदलाव नहीं हुआ है, जो कि मुझे भाई जैसा था वैसा ही लगा है। और हाँ, जो इंडिया में miui 13 रन कर रहे हैं ना, उसका कैमरा का, काफ़ी ज़्यादा लैगी है। और मैं टू थ्री टाइम से जितने भी अपडेट आ रहे हैं सभी को मैं कह रहा हूँ कि अपडेट मत करो, इग्नोर करो, क्योंकि उसमें कैमरा में इंप्रूवमेंट नहीं और डाउन साइड देखने को मिल रहा है। जबकि यहाँ पे जो miui 14 है इसके कैमरे में मुझे कोई भी इशू नहीं आया, प्रॉपर नॉर्मल तरीके से काम कर रहा है। जबकि इंडिया का जो miui 13 है उसमें भाई एक से दूसरे पे स्विच करो ना तो काफ़ी टाइम लेता है और सम टाइम एरर भी शो कर देता है। बट ये प्रॉब्लम मुझे यहाँ पे देखने को नहीं मिला, तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे सही लगी है और अच्छे तरीके से काम भी कर रहा है। कंट्रोल सेंटर की बात करें तो यहाँ पे कोई भी म्यूजिक प्लेयर या बाकी अदर ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। वॉल्यूम पैनल आपको सिमिलर दिखाई देगा, लेकिन वहीं पे पावर मेनू में छोटा सा चेंज आ चुका है, जो कि अभी जितने भी recently first time miui 14 जिन डिवाइस को मिल रहा है उसमें ये नया पावर मेनू ऐड किया जा रहा है, क्योंकि काफ़ी टाइम पहले से और जितने पुराने डिवाइसेज हैं जिनको miui 14 मिल चुका है उनमें ये लुक अभी तक देखने को नहीं मिला। जहाँ पे आपको इमरजेंसी कॉल का ऑप्शन मिलता है, ये नया वाला आपको ऑप्शन मिलता है, जो कि काफ़ी टाइम से वीकली बीटा और चाइना बीटा रोम में देखने को मिल रहा था, बट अभी फाइनली ग्लोबल में आ चुका है और इंडिया में भी ये सेम देखने को मिलेगा। तो चलो एक कुछ और नया लुक तो देखने को मिला। अनदर कंट्रोल सेंटर पे आपको देखने को मिल जाता है इधर स्लाइड करने के बाद हॉटस्पॉट का नया लुक, जो कि पहले थोड़ा डिफरेंट रहता था। और नया चेंज आपको दिखाई देगा जैसे ही आप प्ले स्टोर से गूगल पे Download कर लेते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पे Download किया है, इसका एक नया शॉर्टकट आपको क्रिएट हो जाएगा यहाँ पे, जो कि पहले आपको देखने को नहीं मिलता है, लेकिन जैसे ही आप जी पे Download करोगे ना उसके बाद ये आपके सामने आ जाएगा, जहाँ से डायरेक्टली आप जो जी पे को एक्सेस कर सकते हो और पेमेंट वगैरह है जो कर सकते हो। तो ये भी एक नया शॉर्टकट है, लेकिन आप एप्लीकेशन रखोगे तो, क्योंकि कुछ देर पहले ये नहीं था, मैंने जस्ट प्ले स्टोर से Download किया और ये शॉर्टकट हमें देखने को मिल गया। तो टोटल यही सारी चीज़ें आपको चेंज देखने को मिलती है। लेकिन रही बात परफॉर्मेंस और बग क्या है, तो चलिए आते हैं पहले परफॉर्मेंस टेस्ट रिजल्ट के ऊपर, ठीक है। तो स्टार्टअप पे ऐप इंस्टॉलेशन कुछ इस तरीके से रहता है, सारे सिस्टम ऐप अपडेट करने के बाद थोड़ा ये इंप्रूव हो जाता है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। उसके बाद मैंने यहाँ पे फिंगर टच चेक किया, जो कि टेन फिंगर वन टाइम ये एक्सेस कर रहा था, और ये है हमारा अनटू स्कोर, जो कि मुझे थोड़ा डाउन लगा, क्योंकि मैंने यहाँ पे वर्जन 10.0 यूज किया है और 10.0 पे ये काफ़ी हाई जाता है, बट उतना हाई नहीं आया, तो ये मुझे थोड़ी सी कमी लगी है। 100 पे डालने के बाद नॉर्मल सीपीयू टोटल दो लाख इकतीस हज़ार मैक्स और मिनिमम एक लाख अठहत्तर हज़ार है, जो कि ओवरऑल सही है। और गेम टर्बो में ऐड करने के बाद ये और इम्प्रूव होगा, ख़राब नहीं होगा। और रही बात बैटरी ड्रॉप, जो कि है हमारा 37%, मॉर्निंग में आता है ये 35, तो फुल नाइट में ओनली 2% का बैटरी ड्रॉप है, जो कि सही है, कोई ज़्यादा ड्रेन नहीं है। जैसा कि आप यहाँ पे भी जो देख सकते हो बैटरी ड्रेन, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई देता है। उसके बाद फिर से सिमिलर स्कोर दिखाई देगा, जो कि सही लगा। और हाँ, फर्स्ट टाइम जब आप पावर मेनू प्रेस करोगे तो कुछ इस तरीके से पॉपअप आएगा कि आप पावर मेनू पे क्या रखना चाहते हो, गूगल असिस्टेंट या फिर आपका ओरिजिनल पावर मेनू। तो ये आप यहाँ से सेटिंग चेंज कर सकते हो या फिर ऑफ वगैरह है जो कर सकते हो। और हाँ, जैसा कि मैंने एक बग की बात करी थी यहाँ पे, वो मुझे देखने को मिला इसका गूगल सिक्योरिटी पैच अपडेट करने के बाद वन डे के यूज के बाद ब्राइटनेस से रिलेटेड, जहाँ पे आप देखोगे कि मैंने एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी कर लिया है ताकि आपको दिखा सकूँ, शायद बाद में देखने को मिले या ना मिले।
आप यहाँ पे देखो स्क्रीन ब्राइटनेस फ्रीज हो चुका है, कोई कम ज़्यादा यहाँ पे नहीं हो रहा है। तो ये प्रॉब्लम मुझे देखने को मिला था कि ब्राइटनेस यहाँ पे कंट्रोल कर ही नहीं रहा था, बस कभी हाई कभी लो कभी कुछ कभी कुछ, इस तरीके से मुझे ये इशू देखने को मिला है इस फ़ोन के अंदर। अभी मैं करके दिखाता हूँ कि काम करता है या नहीं। तो आप देखो कि अभी यहाँ पे अच्छे से काम कर रहा है जबकि ये मैनुअल पे है, ठीक है। अब मैं अगर इसे ऑटो पे डालता हूँ तो भाई अब ये प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। बट स्टार्टअप में मुझे इसका है जो थोड़ा सा प्रॉब्लम देखने को मिला था, जो कि कुछ देर के यूजेज के बाद आई थिंक ये सॉल्व हो चुका है। तो मे भी आपके साथ फिर प्रॉब्लम आ सकता है ब्राइटनेस स्लाइडर का, तो ये चीज़ आप थोड़ा देख लेना, एक दो बार रिबूट कर लेना, उसके बाद आपका प्रॉब्लम है जो यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा। और ये है हमारा गीकबेंच रिजल्ट, जो कि भाई मुझे ओवरऑल सही लगा है और फर्स्ट अपडेट है, तो मैं भी आगे चल के और इम्प्रूव होगा, थोड़ा लॉन्ग यूजेज के बाद ये स्टेबल होगा। तो फिर भी मैं यहाँ पे यही कहूँगा कि जो इंडिया में miui 13 रन कर रहा है या फिर इसका एक्चुअली में ग्लोबल में भी miui 13 रन कर रहा है ना, उससे ये बेटर अपडेट है स्टेबिलिटी के बारे में और बाकी अदर बाई लैक्स के बारे में यहाँ पे इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है। और लॉन्ग यूजेज के बाद इसमें जो परफॉर्मेंस है वो भी इम्प्रूव होगा। तो अगर आप अपडेट करना चाहते हो तो इसे अपडेट कर सकते हो, लेकिन अभी ये पायलट टेस्टर में है तो शायद within week normal public users को देखने को मिल जाएगा। और अगर आपके पास इंडिया का डिवाइस है, redmi का Note 11 Pro Plus या Poco X4 Pro, और आप ग्लोबल का या यूरोप का miui 14 डालना चाहते हो तो आपको कस्टम रिकवरी यूज करना पड़ेगा, twrp से इसे फ्लैश करना पड़ेगा, वही same method wipe flash format and reboot. Otherwise आप इंडिया में वेट कर सकते हो, जब भी आएगा मैं सबसे पहले आपको जो वीडियो दे दूंगा। और उम्मीद करता हूं कि जैसे यूरोप का अपडेट देखने को मिला था ना काफ़ी अच्छा खासा, वैसा अगर इंडिया का रहे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि इंडिया में जब से टू टाइम्स अपडेट आ रहे हैं मुझे पसंद नहीं आ रहा, और मैं हर बार यही कहता हूँ अपडेट मत करो अदरवाइज फ़ोन ख़राब होगा। तो देखते हैं कि miui 14 किस तरीके से काम करता है इंडिया के अंदर। आपका क्या है ओपिनियन और राय इस वीडियो के बारे में, कमेंट करना, यानी इस अपडेट के बारे में। वीडियो अच्छा लगा है, इन्फॉर्मेटिव लगा है तो लाइक करके शेयर करना ना भूलें, और भाई आप फॉलो ज़रूर कर लेना मुझे।